अब हम तुमको दिखाते हैं देखो, ओ भाई, देखो, अलग खिला खिला चावल, वेज बुलाव बनके तयार है, ओ भाई, मम्मी, जो भाफ से जो खुशुवु आ रही है न, क्या टॉप की लग रही है, देखो गोबी वगेरा देखो, एकदम ये, एकदम गली हुई सबज कंवी आई, जुटु मोलाव जुट्यम जक्तो ए ऐये, व करन लेखो, पर आए, मेत जुटु में नहीं होना चाहिए, आर टेस्ट खडे मसालू का टेस्ट जो आ रहा भाई साब, क्या टेस्ट आ रहे है, क्या बना रही है, मम्मी, आज हम वेज मसाला पुलाव बनाएंगे वेज मसाला पुलाओ यह बहुत ही मैज़दार होता है खाने में और फटा फट बन भी जाता है अब रोज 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 के खाना खाना क्या जाता है थोड़ा चेंजिंग के लिए बहुत अच्छा होता है तो देखो हम सरसो के तेल इसमें डाल लिये हैं यह एक चमज जीरा है यह चार लॉंग है दो बड़ी लाइची है चार छोटी लाइची है दो इस्टार है जायत्री है एक इंच के टुक्राइए दाल्चीन है एक तेज पात है इस अब को हम इसमें ढाल देंगे ममी वेज पुलाओ में खड़े मसालों कस्तमान तो होता ही है अब अब अच्छ को सब्सक्राण Lewis कर फीजन करते हैं बारिक में लच्छा कट लिए हैं तो भी ढाल देंगे अधी दो लिये हम यह लच्छा का श्वाच सब्सक्सिटां सब्सक्राइब द्लाएगा जो था बिल्कुल पर्फेक भूम गया है ठ्साए टेल को एकसाइट कर ले यह मिर्ची को हम डालेंगे इसमें चार मिर्ची हां अज़कि एक ये आलू है आप अपने इक्षा कर अउसार आलू लिजिए एक दो लिजे जितना मन कह लिजे और ज़कि ये गोभी है इसको हम काट लिए है गाजर है इसमें इक्षा अउसार अपने पसंद कर आप अपने डाला की नहीं दलता मोगल खराब हो जाता है अगर्णकों का बच्चे सब बना लेंगे ये वैज पलाव को अगतला लड़कों की चीज आ फटा फटा अच्छा मतब्ध तेस्टी भी लगता है चेंज भी लगता है फटा पट बंद भी जाता है ज्यादा बरतन कुछ नहीं यह कही बर्तन अब थोड़ी सा इसको हम भूनेंगे अब देखिए यहां यह इतना हम फ्रोजन मटर डाल दे रहे हैं अब फ्रेस मटर का अगर सीजन हो तो फ्रेस मटर तो सबसे अच्छा होगा फ्रोजन मटर गए मम्मी यह भी बहुत अच्छा बनता है पहले त हर जेगा सो नहीं मिलता था भाहर जर्जन गया तो गया ऐसा था अब देख़ो यहां नमक डाल देंगे लिए चोटे छाम से दो चमश हम नमक हम डाल दिए यह यह दोचमत कीति किचें किंग मसाला है किचन किंग przetip उस ब्रियानी मसाला है तो दो चमश और किंग किच्न त हां क्या कि ये इसका फुस्फुर अलग होता है कि लोग तो छे आइंगे जाके हां सब को हिलाएगा अधिके ये प्रेटा हुआ दाही है दो चमच तो थोड़ी सा हम और तीखा थोड़ा बढ़ाने के लिए हम इसको का करेंगे छोटे चमच से ही इसको हम थोड़ी सा ये डाल अधिक दिख़गा है अधिकी सब्जी भून गया है पानी सुग गया अलकल कर तेल दिख रहा है अधिके काम सुरू करने से पहले यानि बनाने के पहले कर दस पंद्रा मिनित पहले चावल भोके ऐसे टेरे करके रख दीजे तो पूरा पानी निकल जाएगा चावल दिखी बिल्कुल ऐसे सुखा सुखा हो जाएगा अब इसको हम इसमें डालेंगे अकड़ी दो मिने तक हम इसको भूनेंगे ममी ऐसा चावल करने से हुआ क्या है ऐसे यह मतलब भूनेगा अच्छे से जितने मार कम आएगा न चावल से उतना ही एक टेस्टी बनेगा अच्छा आदे आधी चमच गरम-चाला डालेंगे कि अच्छा भूनेंगे कि इस पहलिका सफेद स्वोट आजाए चावल पर अब क्या करना है बिल्कुल मेजर्मेंट का ध्यान देना है इस ग्लास हम एक ग्लास चावल लिए है तो इसमें देढ़ ग्लास पानी डालना है अच्छा यह बिल्कुल बनेगा बिल्कुल एक दम जैसे फरहर हम लोग बोलते हैं वह ऐसा होगा अब देशा खिला-खिला अब यह हम थोड़ी सा धनिया पत्ती डाल देंगे अगर किसी के पास पुदीना पत्ती है तो भी डाल दे और यह आधी नीवु अगर हरा नीवु आपको मिल करते हैं तो बहुत अच्छी बात है यह नीवु हमारे पेड़ का है वह हमारा पेड़ है उजर सही नीवु आई हो एक्दम फ्रेश ताज महता है ना मतलब बहुत अच्छी खुश्ब है इसकी वह एकदम घर पे गूंज जाती है तो गया ममी नीवु अब हमको हाई और करते हैं अब देखिए इसका प्रेशर खता एक सीटी लग गया था प्रेशर भी खतम हो गया है प्रेशर खतम होने के तीन चार पांच मिनेट बाद हम खोल रहे हैं मोमेंट ऑफ तरुथ हां क्या बनको भाई देखो कितना मत चावल देखो अलग दिख रहा है अब हम तुम पाफ जो खुशुब आरी नहीं क्या टॉप की लग रही है अब भाई अलग अलग चावल है बिल्कुल सब्जी भी पर परफेक्ट पका हुआ है क्या देख रहा है यार मजा आगया देखिए नहीं इक्दम टॉप का दिख रहा है एक्दम अब बहुत पसंद आर गजब का देख रहा है मजा आजाएगा इसको तो टेस्ट करने में मस्ध्यान ये देना है कि पानी बिल्कुल एक जितना चावल हो उसका डेरा पानी एक सिती बहुत जागा और सब्जी एक दम खुख हो गई भाई हां जाओ गिरेगा गिरेगा कोई बात नहीं बहुत मस्त देख रह रिंड़ों मुसालिदार देख रहा है आट टेस्टिंग ही कर लो चलो टेस्टिंग किया जाए जाए गरम गरम जदा अच्छा लगे कर दो कqua करने जा रहो हूं मैं टेस्टिंग ॑वल सब चीज की जरुवत है है नहीं है दज है नहीं कितनी जरुवत है लुके यह पता कैसा बनाय मम्नी सूपर मनाया सूपर गजब का लग रहा है जो जो मसाला पढ़ा है उसके एक दम देखो गोभी बगएर देखो एकदम ये एकदम गली हुई सबजीया है जेतनी गलनी चाहिए हां गलनी चाहिए लेकिनी महस महीं होना चाहिए हम और टेस्ट खड़े मसा लगनी साहिए थो, जरुकत में बाल बमने और गलनी में ज़ा है यो खांग को स सब्सक्राइक मत द कवेतर है और पानी पहत जबर्षका जब कर दो का एक दो